Just want to take a moment of yours. अगर अभी तक आपने अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया then you can use the referral code sakshi dot patel one eight one ताकि आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल सके। वहां पर अमेजिंग कोर्स है related to sociology for UGC NTA NET. बाकी मैं डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स में आ चुकी हूँ, जैसे कि इंस्टाग्राम हो गया, लिंक्डइन हो गया, टेलीग्राम हो गया, यूट्यूब एज वेल एज फेसबुक। तो ये कुछ आईडीज है, यहाँ पर जाकर के आप फॉलो कर सकते हैं मुझे। आप मेरा ऐप डाउनलोड कर सकते हो फ्रॉम प्ले स्टोर। वहां पर आपको live chat, discussion, free study material, course material, यहां तक कि पीवाईक्यूज वगैरह और अमेजिंग कोर्सेज मिलेंगे देखने के लिए। Thank you so much. What's up everybody, welcome back to my channel BasicallyFelicia. If you're new to my channel, then do like, share and subscribe and please press the bell icon so that you will be notified each and every single time I'll be online. और आज हम लोग सबसे famous, one of the famous thinker के बारे में बात करने वाले हैं, that is Andre Beteille. And the thing is कि आपका जो UPSC का सिलेबस है, ठीक है, पेपर टू में ये डायरेक्ट पढ़ना पड़ता है, लेकिन अगर UGC NET में देखा जाए तो लिखा नहीं हुआ है कि Andre Beteille पढ़ना है, लेकिन तो भी आपको Andre Beteille पढ़ना है। Okay, so let's get started. अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। एंड मैं कोशिश करूंगी कि वीडियो, चलो छोड़ो यार, इस बारे में मैं बात नहीं करना चाहती, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो Andre Beteille is Indian sociologist. Thirty September nineteen thirty four को इनका जन्म हुआ है, that means he is alive. इनको पद्म भूषण अवार्ड मिल चुका है, दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में प्रोफेसर ऑफ Sociology. देखा जाए तो currently he is a vice chancellor at North Eastern Hill University Shillong Meghalaya. Plus इनकी फेमस बुक है कास्ट क्लास एंड पावर, जो इन्होंने नाइनटीन सिक्सटी फाइव में लिखी है। अब बात करते हैं कि किस बारे में बात करते हैं। Okay, so he is too much influenced by Max Weber. Max Weber को आप सभी लोग जानते हैं, ठीक है, तो मैक्स वेबर से हद से ज्यादा ये इन्फ्लुएंस्ड है। और मैक्स वेबर ने एक मॉडल दिया था जिसका नाम है ट्रिनिटेरियन मॉडल भाई। ओके, और यही सेम चीज इन्होंने अप्लाई किया है अब इस पूरी दुनिया में। उनको लगता है कि हमारे समाज में लोग जो हैं वो बटे हुए हैं इन तीन चीज पे, and that is class, status and party. ये क्लास क्या होता है, जिनके पास बहुत ज्यादा पैसे हैं, आप देख रहे हैं कि फोन्स हैं, फिर ये कार जिसके तीन चक्के मैंने बना दिया, I don't know why, and बहुत बड़ा सा घर है, ठीक है, तो ये हो गया जिनके पास भयंकर पैसा है, तो दैट इज क्लास। दूसरे ऐसे लोग हैं जो कि ट्रेडिशनली काफी हायर स्टेटस पे हैं, जैसे कि आप ब्राह्मण्स को देख सकते हैं, हायर स्टेटस पे हैं, ठीक है। तीसरे वो लोग होते हैं जो कि पॉलिटिकल पावर जिनके पास बहुत ज्यादा है, जिसको ये पार्टी कहते हैं, ठीक। तो ये तीनों चीज जो है उसको बोला जाता है Trinitarian model, class, status and party. तीनों मैंने आपको बहुत अच्छे से समझा दिया। दूसरा चीज जिसके बारे में ये बात करते हैं दैट इज इनइक्वालिटी। समाज में दो तरीके की होती है, पहला है क्यूमुलेटिव इनइक्वालिटी, दूसरा होता है डिस्पर्स इनइक्वालिटी। अब आप सोचोगे ओए होए ये होता क्या है, तो listen to be very carefully.
कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनके पास तीनों चीज होती है। क्या तीनों चीज? That is wealth, prestige and power. पैसा भी है, इज्जत भी है, पॉलिटिकल पावर है। एग्जाम्पल अगर इंडिया में देखा जाए तो that is Rajputs, ठीक है। तो तीनों चीज है उनके पास, तो आप बोल सकते हो हाँ ये क्यूमुलेटिव इनइक्वालिटी है, क्योंकि कुछ लोग के पास बिल्कुल नहीं है ना। तो क्यूमुलेटिव में दोनों चीज होता है, या तो तीनों आपके पास है या तो तीनों आपके पास नहीं है। अब तीनों किसके पास नहीं है? That is Dalits. ना उनके पास स्टेटस है, ठीक है, ना पैसा है और ना ही पावर है, इस तरीके से अगर देखा जाए तो। Okay, now what is dispersed inequality? Dispersed inequality जो होता है वो ये है कि आपके पास तीनों में से कोई दो चीज है और पहली चीज नहीं है। Let's say कि जो राजपूत हैं उनके पास पावर है, पैसा है, ठीक है, पॉलिटिकल पावर है, हर चीज है, लेकिन ब्राह्मण्स जितना स्टेटस नहीं है। अगर आप इंडिया के कास्ट हायरार्की को देखोगे तो सबसे ऊपर कौन? ब्राह्मण्स, उनसे नीचे क्षत्रिय, उनके नीचे वैश्य, उनके नीचे शूद्र, राइट। तो चाहे ब्राह्मण गरीब भी क्यों ना हो, उसके पास पॉलिटिकल पावर भी क्यों ना हो, लेकिन समाज में इज्जत बहुत ज्यादा है। ओके, इसीलिए इसको डिस्पर्स्ड इनइक्वालिटी कहा जाएगा। तो ये दो तरीके की इनइक्वालिटी के बारे में Andre Beteille बात करते हैं। प्लीज आप ये सब चीज को बहुत अच्छे से नोट डाउन करें एंड कॉन्सेप्ट्स को अपने क्लियर करें। अब आगे बात करते हैं, just minute, yes, caste system के बारे में क्या बोलते हैं। देखो ये जो कास्ट सिस्टम का कॉन्सेप्ट है ना, this is a very elastic concept. इतने सालों से मतलब कुछ भी हो जाए ये चलेगा ही चलेगा कास्ट सिस्टम। तो this is a very elastic concept. आप इसको कुछ भी करके कहीं पर भी घुसा सकते हो, चाहे आपको ऑफिस में किसी को काम देना हो, चाहे शादी करनी हो, चाहे what ever. तो ये इलास्टिक कॉन्सेप्ट है। दूसरा, this is a very diffusive concept. Diffusive मतलब क्या होता है? uh, सिर्फ सिर्फ वाह सिर्फ हिंदूज में ये नहीं है। आई um, मीन कि अगर आप इसे इस्लाम कम्युनिटी में ले जाएंगे, मुस्लिम कम्युनिटी में ले जाएंगे, तो वहां भी आपको देखने को मिलेगा। क्रिश्चियंस में भी, जोरोएस्ट्रियंस में भी, तो हर जगह ये जो कास्ट सिस्टम है ये अवेलेबल है। तीसरा चीज ये है कि ये कोई स्टैटिक डेफिनेशन नहीं है कि अगर मैं आज कोई डेफिनेशन बना दूं कास्ट का कि यार कास्ट एक चीज होती है जिससे लोग डिफरेंट डिफरेंट तरीके से बटे हुए हैं समाज में, तो नहीं नहीं नहीं, इसके बहुत सारे डेफिनेशन है। एक डेफिनेशन ये भी हो सकता है कि जिसमें शादी लोग अपने ही अपने ग्रुप में करते हैं। एक डेफिनेशन हो सकता है कि जिसमें लोग एक तरीके के भगवान की पूजा करते हैं, या फिर जो लोग ब्लड से रिलेटेड रहते हैं वो एक कास्ट हो गया कि उनका ही परिवार है, बहुत सारे ट्राइब्स मिलके कास्ट, तो कुछ भी कुछ भी डेफिनेशन हो सकता है। Okay, so this is something जो कि उन्होंने कास्ट सिस्टम के बारे में बताया। uh, वो एक गांव में, एक विलेज में स्टडी करने के लिए गए थे, that is Tamil Nadu Tanjore Sripuram village में। तो ये जो विलेज का नाम है ना, जितना यहाँ पर कॉमन सा दिख रहा है उतना ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। UGC NET में तो खैर आपको डायरेक्ट पूछा जाता है, या फिर अगर आप यूपी असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये पूछ दिया जाएगा कि Andre Beteille वो कौन से जगह में गए थे स्टडी करने के लिए, तो बताना पड़ेगा आपको। ओके, इनकी फेमस बुक क्या है? That is caste class and power. And make sure कि आपको जो भी चीजें मैंने बताई है वो आपको पता होनी चाहिए कि क्यूमुलेटिव इनइक्वालिटी, डिस्पर्स्ड क्या होता है ये। हाँ, एग्जामिनेशन में एक फेमस क्वेश्चन जो करीबन दस हजार बार आ चुका है UGC NET में खासकर, वो क्या है कि वेबर जो हैं उनके ट्रिनिटेरियन मॉडल से कौन इंस्पायर्ड है, ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछते हैं वो लोग। चार ऑप्शन दे दिए कि जेरहान लेंस्की हो गए, फिर Andre Beteille हो गए, लुई दुमो हो गए, और एक चलो एम एन श्रीनिवास कर देते हैं। तो अब बच्चे पढ़े ही नहीं है तो कंफ्यूज कहाँ पर, क्या आंसर देंगे? तो the answer is Andre Beteille, ठीक है। तो दिस इज फॉर ऑल। मेरे हिसाब से आपको Andre Beteille बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। मैं कोशिश करूंगी कि जितने भी जो एक्स्ट्रा थिंकर्स हैं या फिर जो आपकी UGC NET plus UPSC दोनों में है, लगभग सिलेबस सेम होता है, ठीक है, लगभग सिलेबस सेम है। तो अगर आप किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, whether you are preparing for JNU examination, DU, BHU, what say assistant professor examination, MPhil, PhD, IGNOU, ठीक है, तो आप लोग बिल्कुल इन वीडियोस को बहुत खास तरीके से देखो, make notes properly, join my Telegram group that is BasicallyFelicia. You can also follow me on Unacademy as well, क्योंकि वहां पर मैं डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज लेके आती रहती हूँ। मैं कोशिश करूंगी कि मेरा ऐप जो बहुत दिन से डाउन चल रहा है मैं उसमें दोबारा एक्टिव, बस मेरा हेल्थ एक बार अच्छा हो जाए उसके बाद मैं चारों ओर एक्टिव रहूंगी, and this is my promise. तो thank you so much and do like, share and subscribe. I hope you like the video and see you bye in the next video. Bye everybody.